नमस्का मैं आकाश और आप देख रहे हैं अन्बोक्स एक्सपर्टी यूट्यूब चैनल जैसे कि आप देखी सकते हैं हमारे पास आचुका है रियल में का 13 प्रो प्लस प्रीयल में का कैना है कि ये मेंली केमरा फोकस्ट फोन है तो चल लिए करते हैं इसकी अन्बॉक्सिंग और देखते हैं क्या है सच जैसे कि आपस्टाइडल dalे इतित्षु इस करने वारे इस फोन को उसके लिवी वीडियो को नë तक पुरा देखें यह है रियल टिया UP box और black color का text है इस पर जैसे company ने बताया था कि कैमरा में AI का इस्तमाल किये गया उसी तरह box में उपर की तरफ आपको बड़ा बड़ा अक्षरों में AI लिखा हुआ मिलेगा golden color में realme 13 pro plus 5g most reliable smartphone service provider तो सबसे पहले उपर की तरफ आपको लिखा हुआ मिलेगा hey welcome to the realme family make it real हम भी तो इसे real ही करने वाले हैं आप बॉक्स में आप लोगों गो सबसे उपर की और realme के कुछ stickers कोई गाइड़ सीम इजेक्टर टूल और उसी के साथ में ग्रे कलर बैक कवर देखने को मिलता है इसके बाद उपर की और आता है आपका इसे रखते हैं साइड में इसके बारे में बात करेंगी बाद में तो चलिए देखते हैं और क्या मिलता है बॉक्स के अंदर निच्चे आपको बड़ा सारा चार्ज़ देखने मिलेगा जो की 80 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है इसके साथ आपको टाइप एट रखते हैं वाट क्या गार एक य कि बात है क्या गालर डिजाइन है कि इसका बात में अगरेट साइड में वह सबस्कुक्न की दिजञें इसके बात करें तो कंपनि के इसाप से का बैक पैनल डिजाइन वह यूसक आप्यूसिए के मैं बोस्टन में उससे इंस्पाइरड है इस फोन में ग्लास बैक मैट फिनिश के साथ दे रखी है, यह बड़ी है बात है क्योंकि इससे इसमें फिंगर्बिन के निशान नहीं पड़ेंगे, इसका साइड फिरिम है, यह पॉली कार्बनेट का है, कैमरा डिजैन की बात करें, तो इसका जो कैमरा है, वो रियल मी 12 स्री जैसा ही है, और इसकी जो शेप है वो रोलेक्स राउंड मोड्यूल डिजाइन से इंस्पाइड है, और आउटर की बात करें, तो यह गोल्डन कलर में आता है, अगर मैं पोर्ट की बात करूं तो इसमें राइट साइड में आपको पावर अन और उपर की साइड में वोल्य नैनो सिम कार्ड देखने को मिलता है, इसमें मैक्रो स्ट कार्ड का स्पोर्ट नहीं दे गया है, वैसे जूरत भी नहीं है क्योंकि सबसे छोटा वेरेंट इसका 256GB के साथ आता है, तो डालते हैं एक नजर कैमरा फीचर्स के उपर, वैसे वीडियो के शुरुआत में ही आप अब सकारी हैं को तो कार्ड को सर्फट को बताएता है यो तो बात करें तो क्रें अ प्रागयों को आपका घच्रिवयोर्वात के सबस्टे। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको Snapdragon 7S Generation 2 दिया गया है RAM की बात करें तो इसमें LPDDR 4X RAM टाइप और UFS 3.1 स्टोरेज टाइप आता है इसे के साथ इसमें 500MH की बैंटरी के साथ 80W की वायर्ड फास्ट चार्जिंग आती है OS & UI की बात करें आपको काफी सारी 3rd party apps देखने को मिलेगी हमेशे की तरह आप लोग इसे अनिस्टाल कर सकते हैं साथ ही में कुछ system apps को भी आप disable कर सकते हो और अनिस्टाल कर सकते हो वैसे इसमें Realme UI 5.2 आता है based on Android 14 इसके साथ आपको 2 years major Android update और 3 years security update मिलती है it's quite good connectivity की बात करें तो Realme 13 Pro Plus में 5.6 आता है 5G के 9 bands है Bluetooth 5.2 दिया गया है sensor की बात करें तो इसमें in display fingerprint और face unlock भी आता है तो चलिए जानते हैं इस phone में क्या अच्छा है और क्या बुरा camera में ये phone काफी बढ़िया है बस कुछ और चीज improve हो जाती तो बढ़िया था जैसी camera में आप लोगों को 4K video 30 frames per seconds पर ही दी गई है अगर 60 frames per second होती तो और भी ज़्यदा अच्छा था अगर stabilization की बात करें तो आपको 4K 30 PS per second में stabilization की सुईदा नहीं मिलती है उसके लिए आप लोगों को 180 P पे जाना पड़ेगा प्रोसेसर की बात की जाए तो इसमें आप लोगों को Realme 12 series वाला ही प्रोसेसर दिया गया है जिसे company दोबर upgrade किया जा सकता था इसमें एक अच्छी चीज है कि इसका जो back panel है वो card दिया गया है जिसे पकड़ने में इसे बहुत ज़्यादा असानी होती है इसकी curved display काफी अच्छी है mainly ये phone आप लोगों को पहले ही बताया था है कि ये camera focused phone है तो इस phone में सबसे बड़िया चीज हमें लगी जो है portrait mode जो आप लोगों को एक DSLR camera की तरह फील कराता है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तो जाने से पहले एक जुरूरी चीज बताना चाहते हैं आप लोगों को हम कर रहे हैं इस phone का giveaway तो giveaway के rules कुछ इस परकार हैं इस वीडियो में 5 लाख views, 10,000 likes जैसे ही complete हो जाते हैं